नमस्कार, मैं Dr. Roshni Verma जैसा कि हमने पिछली वीडियो में देख लिया है स्ट्रेस के बारे में काफी सारी चीजें और आज हम बात करने जा रहे हैं कि योगा से स्ट्रेस को कैसे कंट्रोल किया जाए कैसे स्ट्रेस को मैनेज किया जाए तो जैसे कि हमने पहले के वीडियो में अश्टांग योग के बारे में बात की थी यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्या, धार्ना, ध्यान और समाधी इसके बारे में अब आप जान चुके हैं और इस वीडियो के description में भी मैं इन वीडियो के link share कर दूँगी अगर आपको लगे कि इन में से कोई सी चीज आप नहीं समझ पा रहे हैं तो आप उसमें भी अच्छे से देख सकते हैं और हमने आईश की guideline में भी देखा था कि हमें डेली 30 मिनिट का समय निकालना चाहिए योगासन ध्यान और प्राणायाम के लिए तो कौन-कौन से योगासन प्राणायाम या ध्यान ऐसे हैं जो कि stress को कम करने में हमारी मदद करते हैं और उनको कैसे करना है ये भी हम सीखेंगे पाते हैं सूरी नमस्कार तो उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता क्योंकि सूरी नमस्कार एक whole body exercise है पूरे शरी का व्यायाम इससे हो जाता है अच्छे से और नहीं भी कर पा रहे हैं सूरी नमस्कार तो कुछ ऐसे आसनों का सेट बनाईए जिसमें की और बरावर संख्या मे करिए है ना तो इस टाइब के आसन होना चाहिए तो यह चीज हो सकती है वो कर सकते हैं और अगर ऐसी कंडिशन है कि आप आसन भी नहीं कर पा रहे हैं बलकुल भी तो फिर उसके लिए यह कि walking करिए walking भी अच्छा होता है काफी अच्छी exercise होती है तो एक वो भी कर सकते हैं ह और अगर वो भी नहीं कर पा रहे हैं मानली जी आप तेजी से चल भी नहीं पा रहे है और आपको काफी अच्छा फील होता है तो एक यह चीज आप कर सकते हैं और इसके अलावा अब हम बात करते हैं प्राणायाम की तो जो प्राणायाम होते हैं उसके लिए मेंली जो चीजे चाहिए होती है शान्त जगह होना चाहिए स्वच हवा आती रहे वहां पर और भी जो डायरेक्शन्स है और भी जो निर्देश्ट है वो मैंने आपको प्राणायाम के वीडियो में बताए हुए हैं मैं अभी आपको simply ऐसे ही करके बता रही हूं बाकि आप उ प्रेस को मैनेज करने के लिए मुख्यतर तीन प्राणायाम यूज होते हैं अनुलोम विलोम भ्रामरी और शितली ठीक है तो जो अनुलोम विलोम प्राणायाम होता है बेसिकली वो क्या होता है अल्टेनेट नॉस्ट्रिल ब्रीधिंग होता है ठीक है अब इसको कैसे करते ह देखिए इसमें एक स्पेसिफिक मुद्रा होती है नहीं भी कर पा रहे हैं तो मैं उसका अल्टेनेटीव भी बता दूंगे आपको अनुलोम विलोम की बात करते हैं सबसे पहले तो इस प्राणाया में क्या करते हैं ऐसे अपने थम से अंगुटे से एक तरफ है लेफ्ट नॉस्ट्रिल से आपको श्वास को अंदर लेना है और राइट नॉस्ट्रिल को अपने अंगुटे से बंद कर गे रखना है ठीक है और अब फिर क्या करना है? यह श्वास लेली उसके बाद में अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल को close कर दिया और राइट को open करके श्वास को बाहर निकाल दिया इसके बाद क्या करना है राइट नॉस्ट्रिल अभी खुला हुआ है तो राइट नॉस्ट्रिल से श्वास को अंदर लिया और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से बाहर निकाल दिया ठीक है तो ये इस टाइब से किया जाता है इसमें ये जो थंब है है ना? और यह ring finger हैं इनकी movement होती है अगर नहीं कर पा रहे हैं ऐसे ठीक है। यही किया जाता है Continue नहीं कर पा रहे हैं इसे करिए अंगुटे से और index finger से ऐसे ठीक है। यहासे श्वास ली यहासे छोड़ दिया उसको बाहर फिर यहां से श्वास ली, यहां से छोड़ दिया इसको बाहर, दीरे दीरे यह प्रैक्टिस करें, इसके बाद में कोशिश करें कि थोड़ी देर तक आप श्वास को बीच में भी रोक सकें, ठीक है, तो यह हो जाता है अनुलोम बिलोम प्राणाया, इसके बाद दूसरा होता है, ब्रामरी प्राणायाम, मेरा फेवरेट है, तो जो ब्रामरी प्राणायाम होता है, यह स्ट्रस को कम करने में बहुत ही जादा इफेक्ट देता है, अगर आप इसको करेंगे तो आप खुद इसको महसूस कर पाएंगे, इसमें क्या करना होता है, कि देखिए, फिंगर को कैसे रखना है फर्स्ट वाली जो है आइस को क्लोस करती हुई सिर पर एक यहां नोस के यहां एक यहां और एक यहां इस टाइप से और जो अंगुटे हैं उससे कानों को बंद कर देना है ठीक है तो यह एक स्पेसिफिक मुद्रा है जिसमें भामरी प्राणायां को किया जाता है लेकिन नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है तो इन फिंगर्स को ऐसे रखिए मिला लीजे सबको ऐसे रखिए आंकों पर और कानों को बंद करिए अब क्या करना है भारे के जैसी आवाज निकालना है एक बार गहरी श्वास लेना है और फिर भारे जैसी आवाज निकालन है, देखिएगा, इस टाइप से, और जैसे की हर प्राणायाम के करना होता है क्योंकि आँखेव बंद होती है, इस अनको करना है अश दिक्कत होती है इसलिए ऐसा किया जाता है तो यह हुआ ब्रामरी प्राणायाम और जिनको ब्लेड प्रेशर की दिक्कत है जिनका ब्लेड प्रेशर बढ़ जाता है तो अगर वह लोग करेंगे ब्रामरी प्राणायाम तो उनको भी इसमें बहुत अच्छा रेजल्ट मिलता है ध्यानात्मकासन में बैट जाईए किसी भी और उसमें प्राणायम और ध्यान का प्रयोग कर सकते हैं अब बात करते हैं शितली प्राणायम की तो जो शितली प्राणायम होता है इसमें जो जीव है हमारी टंग है इसको पाइप के जिसा रोल करना होता है और उसके बाद में मूँ से श्वास को अंदर लेना है, थोड़ा सा रुखना है और फिर नाख से श्वास को बहार निकालना है, देखे कैसे करते हैं काफी कूलिंग एफेक्ट लगता है पूरे फेस में, आप जब करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, समर सीजन के लिए बेस्ट है, जब भी ऐसे हीट फील हो या यह चीज़ करेंगे ना तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, सितकारी भी कर सकते हैं, लेकिन आप शित आप सघ्ट करनी की प्रक्टिस आप सकते हं, तो यह हूई प्राणयम की बात ह вамने तीन प्राणयम देखे अनुलोम, विलोम, भ्रामरी और शीदली प्राणयम, उसी तरह से ध्यान की अब बात करते हैं तो ध्यान आप कैसे भी कर सकते हैं, जैसे आपने आंके बंद की, आइ सकते हैं और यह भी चीज धियान रखे कि जैसे अगर आप प्रानायाम नहीं भी कर पाते हैं तो कम से कम गहरी और लंबी श्वांस लीजिए याने अब्डॉमिनल ब्रीधिंग करनी है और जैसे कि आपने बच्चों को करते हुए देखा होगा कि उनके पेट में मुवमेंट होती है जैसे ही वह श्वांस को लेते हैं और बाहर चोड़ते हैं तो सेम वैसे ही करना है क्योंकि जैसे हम बड़े होते जाते हैं हम भूलते जा रह करते हैं जैसे आप आखे बंद करके अगर नहीं कर पा रहें कॉंसेंट्रेट तो फिर उस कंडिशन में कोई मुल्ती रख लीजिए सामने या दीपक की लौ या मुंबती की लौ रख लीजिए उस पर ध्यान लगा लीजिए और एक तरीका यह भी होता है मंत्र जाप का तो यह लोग करते रहते हैं ऐसा पूजा पार्ट करते हैं और फिर मंत्र जाप करते हैं तो यह भी चीज आपने गौर की होगी कि उन में जो स्ट्रेस का लेवल होता है वो काफी कम होता है वो काफी शांत सभाव के होते हैं तो यह चीज भी आप प्रैक्टिकली देख भी सकते अपने घरों में और आप खुद करेंगे तो आप खुद ऐंगे रिगता हो दो रिख bilang और इसके बाद नहीं बात करते हैं शवासन की या योग निद्रा की तो शवासन में पूरी बाड़ी है और जब भी आप आसन कोई तो उसके बाद भी एकदम से उठके कोई कामने करना है थोड़ासा करना है तो gosh जो हुता है वो वश्रान्तिय कर शंड होता है ये आराम करना होता है जिसमें वहको उसके लिए जो प्रॉपर होता है वो होता है शवासन और अगर टाइम है आपके पास थोड़ा सा तो फिर योग निद्रा करिए शवासन से ही हायर स्टेप होता है योग निद्रा तो उसको जब आप करते हैं ना तो उस चीज को मतलब यह है कि शब्दों में नहीं बता सकते हैं आप आप योग निद्रा कानुभव ले सकते हैं एक जो खुशी होती है उसमें और एक सुकून जो होता है जो शान्ती मिलती है आप सित महसूस कर सकते हैं उसको आपको कोई बतानी सकता, समझानी सकता है और जो लाइफ में आपके पॉजिटिव चेंजिस होते हैं वो भी आपको अपने आप महसूस होने लगते हैं तो इस तरह से हमने बात की प्रानायाम, योगासन और ध्यान के बारे में तो यह होगे योग की बात और अब करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात देखिए जो आपको लाइफ मिली है उसको जीए अच्छे से और बिल्कुल टेंशन नहीं, बिल्कुल स्ट्रस मत लीजिए और जो भी आपको लाइफ में मिला है उसके लिए थैंक्फुल रही है हम अपने से उपर या जो हमारे पास नहीं है उन चीजों को तो सोच लेते हैं कहीं लोगों को वो भी हासिल नहीं है जो आपके पास है तो उस चीज के लिए थैंक्फुल रही है और सबसे बड़ी चीज लाइफ मिली है उस लाइफ के लिए थैंक्फुल रही है तो अगर आप ऐसा करेंगे तो वैसे भी आपका स्ट्रस काफी हद तक कम हो जाएगा क्योंकि यह जो life है इससे बड़ा और कुछ नहीं है तो अपनी life को किसी भी चीज से, किसी भी stress से बचा कर रखिए और अगर कोई stress है तो उसको manage करिए Thank you